तो साव्ट अफ्रिका वर्सेस न्यूजिलेंड की मैच और साव्ट अफ्रिका क्या बढ़िया तरीके से न्यूजिलेंड को हरा दिया है हमें पता था ये टी में ऐसा खेलेगा लेकिन जिस तरीके से न्यूजिलेंड को हराया है इसके बाद तू मुझे लग रहा है कि पाकिस्तान को टॉप फोर में जाने के लिए जिस क्रिप्ट की जरुरत है वो बढ़िया तरीके से अब तयार हो रहा है इंडिया वर्सस पाकिस्तान की मैच ओपी सेमी फाइनल या टॉप फोर की क्वालिफाइर्स की नौकाउट अब तो सोची सकते हो रोमांच और यार्शिप कहाँ पे जाएगी मुझे तो लगता है ये केस हो सकता है और उसके साथ आफगनिस्तन के पास भी एक बरिया मौका है टॉप फोर की पोजिशन को ग्रैप करने के अगर नेदालेंड के साथ नेक्स्ट मैच जीत जाए अफगनिस्तन तो साथ में से उनकी चार जीत हो जाएगी जिसके कारण टॉप फोर की जो पोजिशन है ओ निउजलेंड गबा सकती है और निउजलेंड वर्सेस पाकिस्तन की मैच भी बहुत जादा रोमांच चक होने जो जीतेगा वही रहेगा ऐसा खेल में अब आ चुके है कि निउजलेंड वालो थोड़ा सा चोक कर ली है जो बहुत बड़ी तरीके से निउजलेंड वालो को अब घायल कर रही है लेकिन कल की खेल के हम अगर बात करें डीकॉग भाई तो जब से अपने रिटेर्मिंट के अनॉसमेंट की है तब से तो बाकी के गेम भूल के सिब मार में फोकस किया है तो एक गेम खेली और एक चक्का लगा के 357 की लेकिन उनको एक दुख हुआ क्योंकि IPL जैसा अगर हैरियर सुपर स्ट्राइकर की एक प्राइज रखती या पे तो कुछ अच्छा हो सकता था एक गारी शरी मिल सकती थी लेकिन या पे तो है नहीं उसके बाद उनको लगा कि क् क्यों एतना कोशिश की बाई साव IPL कहलने के चक्कर में या पे साला कुछ नहीं मिलेगा एक चक्का माने के बाद भी के लोगों कुछ की में बता तो जो भी है बहुत अच्छा तरीके से 357 रन साथ आफ्रीका ने स्कोर की लेकिन उसके जबाब में निउजलेंड बालो एक ना हो सके कोशिश किये 60 रन बनाए लेकिन ओ काफी नहीं थी जैसे हम ऑस्टिलिया के खिलाब फाइट देखे निउजलेंड से वैसा फाइट हमें या पे नहीं देखने को मिला और अब ओ हारने के बाद पाकिस्तान और निउजलेंड इन दोनों की क्वालिफिकेशन को ले अगर निउजलेंड हार जाए और आप कह सकते हो निउजलेंड अगर बिछर जाए तो उनके पास टॉप फोन में जाने की जो एक अच्छा मौका था वो बड़िया तरीके से ये टीम गबा बैटाएगा टॉप टू में ये दोनों ही खतम करीगी और सेमी फाइनल मुझे लगता है इंडिया वर्सेस साथ अफरिका की हो सकती है और उसके बाद हम अगर इंडिया की बात करें तो छे में से छे जीतती हुए जो नेटरन रेट थी उसको आप कह सकते हो थोरा सा टपक के साथ अफरि इसके उपर क्या बड़िया तरीके से दोनों ही टीम खेल लेए और आज है इंडिया वर्सेस सिलांका की खेल अगर इंडिया बड़िया तरीके से सिलांका को हरा दे मुझे तो लगते हरा ही देगा यार मैं इतना सुन्दर क्यों हुए अगर ठीक ठीक से खेल पाए तो फिर पर आएगा और इंडियन टीम साथ आफ्रिकान टीम के सामने कितना कठीन है और कितना अच्छा तरीके से खेल पाती है उसका भी एक बढ़िया नजार अंदर जब कर पाएंगे लेकिन आज की जो खेल है मुझे तो लगते है वांखेरी के पीछ है बढ़िया पाटा पीछ क्योंकि सिर्फ पचास से एक घंटे के अंदर खेल खतम होने का जो एक दूख है ना बहुत ज़्यदा चुकती है भाई साब सिर्फ की जो विकेट नहीं मिल रहा सिर्फ की जो दिक्कत है उसका फॉर्म आज फिर से आने वाला है क्योंकि एश्यक अप में क्या हुआ था ये तो अपको पता ही है लेकिन मुझे लगता है कि पहले टॉजित की इंडिया को बैटिंग करना चाहिए नहीं तो खेल बहुत जल्दी खतम हो सकती है और फिर से मम्मी आके टीवी ले लेगी तो मेंड बात है बढ़िया तरीके से अज खेल होने को है अगर इंडिया जीत पाए टॉप में पहुँचेगी और फिर से शाफते इपरिका वर्सिस इंडिया की जो दोर जो एक कोशिश चल रही है कौन पहले और टॉप में खतम करेगा वो फिर से शुरू हो जाएगा और इंडिया फिर से टॉप पर चल जाएगा तो आप अगर चाते हो इंडिया टॉप पर जाए तो जरूर से लाइक शेर और सब्सक्राइब करना दोस्तों के सथ शेर करना और आप भी एक कॉमेंट करके जाना क्योंकि आपकी एक कॉमेंट मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवे करती है ऐसे ही क्रिकेट प्लिटेट मज़दार वीडियो वनाने के लिए थैंक यू